Hello guys, good evening. स्वागत है आपका EDUCATION GYAN YouTube channel के अंदर। मैं सौरभ एक बार फिर आपके साथ। दोस्तों इसमें आज हम करने वाले हैं hindi A का BA second और 3rd year का chapter नंबर 9। ठीक है, chapter नंबर 9 है आपका। chapter का नाम है मैं हार गई और लेखिका है इसकी Mannu Bhandaari. ठीक है, इसमें हम पढ़ेंगे पाठ का सार। मैं हार गई Mannu Bhandaari की जो है प्रथम कहानी है, यानी कि पहली कहानी है Mannu Bhandaari की मैं हार गई, जो कि सर्वप्रथम कहानी नाम पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, जिस पत्रिका में प्रकाशित हुई सबसे पहले उसका नाम है कहानी। और इस कहानी में जो है आज के राजनेताओं का चरित्र स्पष्ट होता है, यानी कि आज के जो नेता हैं उनके बारे में इस कहानी के अंदर बताया गया है। लेखिका अपनी कहानी में एक ऐसे राजनेता की सृष्टि करना चाहती है, यानी कि रचना करना चाहती है जो देशभक्त भी हो, साथ साथ वर्तमान की चुनौतियों को स्वीकार करता हो, और इसके साथ साथ ही आज के राजनेता पर जो आरोप लगे हुए हैं जैसे कि स्वार्थी होने का, भ्रष्टाचारी होने का, इन सब आरोप को जो है वो झूठा सिद्ध करना चाहती है कि ये आरोप झूठे हैं। ठीक है, ऐसे चरित्र को रखने की चुनौती लेखिका को एक कवि सम्मेलन में सुनाई जाने वाली कविता से मिलती है, जिसका शीर्षक था बेटे का भविष्य। इस कहानी में जो है एक पिता अपने बेटे के भविष्य का अनुमान लगाना चाहता है। इसके लिए वह जो है उसके कमरे में एक अभिनेत्री की फ़ोटो रख देता है, यानी कि तस्वीर, और साथ साथ एक शराब की बोतल और एक गीता रखकर वह स्वयं छुपकर उसकी प्रतिक्रिया को नोट करता है कि वो अब क्या करेगा इन सब चीज़ों को देखकर। बेटा जो है सबसे पहले अभिनेत्री की तस्वीर को देखकर काफ़ी पसंद होता है, यानी कि उछलता है, प्रसन्न होता है, और शराब की बोतल को खोलकर उसमें से दो घूंट शराब पीता है और फिर गंभीर मुद्रा बनाकर गीता को बगल में दबाकर बाहर निकल जाता है। ठीक है, अब आपने एक चीज़ गौर की होगी, ये तस्वीर तो इसमें मतलब क्या मतलब बनता है और शराब की बोतल से क्या है, और गीता इन दोनों के अपोजिट है, पर उन तीनों को ही एकजुट करके इनको उठाकर लेकर चले जाता है। ठीक है, यानी तीनों को ही वो छेड़ता है और फिर गंभीर मुद्रा बनाकर बाहर निकल जाता है। बेटे की इन्हीं हरकतों के आधार पर जो है पिता को विश्वास हो जाता है कि उनका बेटा एक दिन अवश्य आजकल का नेता बनेगा, क्योंकि वो सब चीज़ ही घोटाले वाली ही उनने करी थी जो उसका बाप चाहता था। ठीक है, इस कविता को जो है सुनकर दर्शकों की हंसी छूट जाती है। ये कविता वहाँ की बताई जा रही है, बेटे का शीर्षक जो वो देखी जा रही थी वहाँ पे, ठीक है, जहाँ पे इन्होंने पहली बार सुनी थी। और तालियों की गड़गड़ाहट से जो है सभा कक्ष गूंजने लगा, यानी कि पूरा कक्ष जो था वहाँ का वो गूंजने लगा। लेखिका जो है नेता के प्रति किए गए इस व्यंग्य को सहन नहीं कर पाती, क्योंकि उसके पिता भी स्वयं एक राजनेता है। उनके जो पिता है लेखिका के, वो भी खुद राजनेता है, जिसे वो एक आदर्श नेता मानती है।
इस कविता में जो है उसे अपने पिता का अपमान प्रतीत होता है कि ये जो कहानी वहाँ पे सुनी Mannu Bhandaari ने, उसे लगता है कि इस कविता के अंदर मेरे पिता का अपमान है। इस अपमान का बदला लेने के लिए जो है वो है एक कहानी बनाती है जिसमें एक ऐसी नेता की रचना करने की संकल्पना वो करती है कि मैं मतलब अपने आप से कहती है कि मतलब मैं एक ऐसी कहानी बनाऊंगी जो इन सभी दोषों से मुक्त हो। ठीक है, लेखिका ने जो है इस संकल्प को पूरा करने के लिए काफ़ी तैयारी की और गरीब और कठिनाई के बीच उसने अपनी शिक्षा प्राप्त की। महान व्यक्तियों की जीवनी और संसार की क्रांतियों के विषयों के बारे में उन्होंने पढ़ा। अपने आसपास उसे जहाँ भी अत्याचार दिखाई देता उसका वह विरोध करने का सदा तैयार रहता। पर तभी जो है उसके पिता का निधन हो गया, यानी कि उसके पिता गुजर गए। अब परिवार का निर्वाह करने का जो उत्तरदायित्व था, जिम्मेदारी, वो उसके कंधों पर आ गई। जमींदारों ने उसकी जमीन हड़प ली, माँ की आंखों की रोशनी चली गई, बहन को क्षय रोग हो गया, यानी कि टीबी हो गया। ठीक है, नौकरी कहीं नहीं मिली। ऐसे में मजदूरी करने के अतिरिक्त उसके पास और कोई उपाय नहीं बचा। ये कहानी है जो Mannu Bhandaari इस समय बता रही है, ठीक है, दर्शा रही है। एक दिन उसे पता लगा कि बहन के इलाज के लिए काफ़ी रुपये चाहिए, टीबी के इलाज के लिए। ठीक है, किसी ने उसकी सहायता नहीं की और एक दिन वह सारे आदर्श भूलकर चोरी की ओर बढ़ गया, यानी वो चोरी करने लगा। लेखिका को अपने भावी नेता की इस नीति से इतना धक्का लगा कि उसने अपनी इस सृष्टि के टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिए, यानी कि जो रचना कर रही थी लेखिका उसके टुकड़े टुकड़े कर कर फेंक दिए। आदर्श नेता के अपने कल्पना को साकार करने के लिए लेखिका ने जो है एक और प्रयास किया। ठीक है, अब ये लेखिका का दूसरा प्रयास है। इसने जो दूसरा प्रयास किया लेखिका ने, इसने पहले निर्धनता उसके आदर्शों के राह में रोड़ा बना था, यानी कि पहले के जो था उसमें एक चीज़ हमें देखने को मिलती है, जो इससे पहले जो इसमें पोएम बताई कविता लेखिका ने, ठीक है, उसमें बताया गया कि वो पैसे की वजह से उनने चोरी करने स्टार्ट कर दी क्योंकि उसे बीमारी के लिए भी पैसा चाहिए था। ठीक है, निर्धनता मतलब गरीबी। इसलिए इस बार जो है इस नेता का जन्म जो है एक धनिक परिवार में हुआ, यानी कि धनी परिवार में, अमीर परिवार में हुआ, जो पैसे वाले हैं। ठीक है, जहाँ पे इस चीज़ का गरीबी का नामो निशान भी नहीं था, अभाव भी नहीं था। अच्छे से अच्छे विद्यालय में अच्छे से अच्छी शिक्षा उसे मिली। मन में भी समाज के लिए कुछ करने की चाह थी कि मैं मतलब समाज के लिए कुछ करूँ। यह सादगी से रहता, गरीब बच्चों को पढ़ाता और दूसरों की सहायता के लिए हमेशा आगे रहता। धीरे धीरे आदर्श का यह जो है मोह टूटने लगा। स्कूल की जैसी शिक्षा समाप्त करके वो कॉलेज में जाने लगा, तो कॉलेज में जाते जाते उसकी रईसी का रंग दिखाई देने लग गया। ठीक है, रंग रंग ढंग दिखाई देने लगा कि अब उसके बाद पैसे होने लग गए तो वो उड़ाने लग गया पैसों को बेकार की चीज़ों में। अब उसका जो है अधिकांश समय जो है धन भोग विलास में व्यय होने लगा, यानी कि मौज मस्ती में। अब उसका जो है ज़्यादातर पैसा मौज मस्ती में खर्च होने लगा। उसे अपना किसी की सलाह की आवश्यकता रही और ना ही किसी का नियंत्रण स्वीकार करने को तैयार था कि मतलब किसी की बात वो माने, ऐसा भी करने को तैयार नहीं था। उसके चरित्र में आए इस परिवर्तन को देखकर लेखिका फिर से निराश हो जाती है। ठीक है, उसने जो है लेखिका ने यानी कि अपनी इस सृष्टि को भी चिंदी चिंदी कर फेंक दिया, यानी कि टुकड़े टुकड़े कर फेंक दिया। अब इतनी हिम्मत उसमें नहीं बची लेखिका में कि वो एक बार फिर अपनी कल्पना को साकार करने का प्रयत्न करे। तो इस तरह से जो है लेखिका ने दर्शाया है इस कहानी में आजकल राजनेता, यानी कि राजनेता मतलब जो है वो कैसा भी हो, किस तरह का भी हो, वो मतलब आप समझ ही सकते हैं यहाँ पे क्या दर्शाया गया है। मतलब वो राजनेता जैसा चाहते हैं ना वैसा नहीं हो सकता। तो इस chapter के अंदर सिर्फ इतना ही था, बाकी chapter ख़त्म होता है। वीडियो समझ में आई हो तो आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कुछ गलती या फिर कोई और वीडियो चाहिए हो आपको तो भी बताइए। ठीक है, साथ साथ जो है एंड स्क्रीन में यहाँ पे अब तक वीडियो आ भी गई होगी वो मिल जाएगी आपको, और साथ साथ पूरी प्लेलिस्ट पे आप विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको सारी वीडियो स्टेप बाय स्टेप मिल जाएंगी। ठीक है, और मिलते हैं जल्दी ही अगले वीडियो में। Thank you friends.